जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग बच्चों? आज आपके लिए लेके आए हैं रासायनिक ushmagatiki से अगला वीडियो, जहां पर हम लोग पढ़ेंगे ushmagatiki ke niyam के बारे में। बच्चों आप जानते हैं कि जो ushmagatiki होती है thermodynamics, उसके चार नियम मुख्य नियम होते हैं बच्चों। उसमें शून्यक का नियम, प्रथम नियम, द्वितीय नियम और तृतीय नियम, हम इनको बारी-बारी से आज पढ़ेंगे। तो पहले लेंगे शून्यक का नियम। यह नियम प्रथम, द्वितीय, तृतीय नियम के बाद प्रकाश में आया, परंतु यह उपरोक्त तीनों नियम की आधारशिला है। लोग कहते हैं कि जो हमारा जीरोथ लॉ है, शून्यक का नियम है, क्यों ना उसको हम लोग ushmagatiki का चौथा नियम कहें, तो यह संभव नहीं है। यह दिखता तो है कि यह तीसरे नियम के बाद आया है, लेकिन जो पहला, दूसरा और तीसरा ushmagatiki ke niyam है, ये तीनों नियम जो हैं, ये तीनों नियम आधारित हैं शून्यक नियम पे। कहीं ना कहीं शून्यक नियम इन तीनों नियमों से जुड़ा हुआ प्रतीत होता है, इसीलिए इस नियम को अलग से पढ़ा जाता है। ऊष्मा या ताप का प्रवाह सदैव उच्च ताप से निम्न ताप की तरफ होता है। बच्चों ये हमारा शून्यक का नियम है जो कहता है कि हमेशा जो ताप, जो ऊष्मीय ऊर्जा का प्रवाह होगा वह गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर होता है। क्या ये आपको स्पष्ट है? अब हम लोग शून्यक के नियम को उदाहरण की सहायता से स्पष्ट करते हैं। माना दो पिंड या बॉडी तापीय साम्य अवस्था में है जिनका ताप 15 डिग्री सेल्सियस है। यदि इनके संपर्क में कोई तीसरा 30 डिग्री सेल्सियस ताप वाला पिंड या बॉडी आ जाए तो कुछ समय के बाद तीनों पिंडों का ताप 20 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। मान लीजिए पिंक और जो ऑरेंज है ये दो बॉडी हैं, दोनों बॉडी जो हैं ये हमारी साम्य अवस्था में है। तापीय साम्य अवस्था का तात्पर्य यह होता है कि इन दोनों का ताप जो है वो समान है। क्या स्पष्ट है? तो मान लीजिए पिंक वाली बॉडी का और ऑरेंज वाली बॉडी का जो तापमान है वो 15 डिग्री सेल्सियस है। अब इन दोनों बॉडी के संपर्क में हम लोग एक तीसरी बॉडी या तीसरा पिंड लेके आते हैं, ग्रीन कलर का है मान लीजिए, और इसका तापमान जो है 30 डिग्री सेल्सियस है। अब आप मुझे ये बताइए कि इन तीनों बॉडीज के अंदर किस बॉडी का तापमान ज्यादा है और कितना है। तो सही कहा आपने, ग्रीन कलर की बॉडी का तापमान अधिक है जो कि 30 डिग्री सेल्सियस है। ऑरेंज और पिंक बॉडी का तापमान 15 डिग्री सेल्सियस है। तो शून्यक नियम के आधार पे हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि ग्रीन जो उच्च ताप वाली 30 डिग्री सेल्सियस जिसका ताप है, इससे ऊष्मीय ऊर्जा का प्रवाह होगा कम ताप वाली पिंक और ऑरेंज बॉडी को, और एक समय ऐसा आएगा जब इन तीनों बॉडी का जो तापमान है वो समान हो जाएगा, अर्थात 20 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, क्योंकि उच्च ताप वाली ग्रीन बॉडी से ऊष्मा का प्रवाह हुआ है निम्न ताप वाली पिंक और ऑरेंज बॉडी को। अब हम लोग लेते हैं ushmagatiki ka pratham niyam. पहला नियम, ushmagatiki ka pratham niyam ऐसा नियम होता है जिसके बारे में सब लोगों को पता होता है। सर, ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है और ना ही उत्पन्न, वरन इसका एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन संभव होता है। आप समझते हैं इसको कि कभी भी ऊर्जा को ना तो हम लोग बना सकते हैं और ना ही नष्ट कर सकते हैं। ऊर्जा हमेशा एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती रहती है। ये हम लोग स्पष्ट करते हैं उदाहरण से। तो उदाहरण देखिए, कोयले का इंजन और चाय। बच्चों, बर्फ का पिघलना, चाय का ठंडा होना और कोयले का इंजन, ये तीन मुख्य उदाहरण हमने यहाँ पर लिए हैं जिनसे आप स्पष्ट कर सकते हैं कि हमेशा ऊर्जा जो है वो नष्ट नहीं होती है बल्कि बदलती रहती है अपने स्वरूप को। आप कोयले का इंजन आपको याद होगा, हाँ वही कोयले का इंजन जो रेल में प्रयोग करते थे, उसमें हम लोग कोयले को जलाते हैं और जला के बनाते हैं ऊष्मीय ऊर्जा, और उस ऊष्मीय ऊर्जा को हम लोग यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, जिससे हमारी रेलगाड़ियां पहले दौड़ा करती थी। ये अलग बात है कि आजकल बंद हो गई हैं। चाय का ठंडा होना, जब आप गर्म चाय को रखते हैं तो कुछ देर में क्या होता है, चाय हमारी ठंडी हो जाती है। सर चाय ठंडी तो हो गई, लेकिन चाय की जो गर्माई थी, जो ग-, उसकी ऊष्मीय ऊर्जा थी, वो कहां चली गई? वो चली गई है वातावरण में। क्या आपको स्पष्ट है? लेकिन वो चाय की जो ऊष्मीय ऊर्जा थी वो नष्ट नहीं हुई, बल्कि उसका स्वरूप बदल गया है। अब लेते हैं बच्चों प्रथम नियम का दोष। इसका मुख्य दोष यह है कि यह ऊर्जा संचरण की दिशा प्रदर्शित नहीं करता। बच्चों प्रथम नियम ये तो कहता है कि ऊर्जा न तो उत्पन्न होती है और ना ही नष्ट होती है, बल्कि इसका स्वरूप जो है वो एक से दूसरों स्वरूपों में बदलता रहता है, अन्य रूपों में ये परिवर्तित होती रहती है। लेकिन कभी ये नहीं बताएगा कि बच्चों किस दिशा में ऊष्मा का संचरण होगा, अर्थात ये कभी स्पष्ट नहीं कर पाता है कि ऊष्मीय ऊर्जा किस दिशा में जानी चाहिए। अब लेते हैं बच्चों ushmagatiki ka dwitiya niyam. ऊष्मीय ऊर्जा का पूर्ण रूप से यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन संभव नहीं है। अगर कहीं पर आप ऊष्मीय ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, यानी कि उसके स्वरूप को बदला जाए, उसको यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करें, तो यह संभव नहीं है कि पूरी की पूरी ऊष्मीय ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में बदल जाए, ऐसा संभव नहीं है। ये कहता है हमारा द्वितीय नियम।
उदाहरण से स्पष्ट करेंगे, मानव शरीर और मोटरसाइकिल का इंजन आदि। आप जानते हैं मोटरसाइकिल के इंजन में बनाई जाती है पेट्रोल से ऊष्मीय ऊर्जा और उस ऊष्मीय ऊर्जा से मोटरसाइकिल के पहियों को दौड़ाया जाता है। स्पष्ट है आपको? लेकिन आप ही सोचिए कि क्या वो पूरी ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में बदल पाती है? नहीं बदल पाती है। मानव शरीर की बात कर लेते हैं। मान लीजिए एक आदमी जो है वो मजदूरी का काम करता है, सामान को उठा के यहां से वहां रखता है। स्पष्ट है आपको? तो जब वो भोजन लेगा तो भोजन लेने से उसके शरीर में जो ऊर्जा बनेगी, क्या वो सारी ऊर्जा को सामान उठाने में अर्थात यांत्रिक रूप में परिवर्तित कर सकता है? नहीं है संभव, क्योंकि बहुत सारी ऊर्जा जो है अन्य रूपों में बदलती रहेगी, जैसे शरीर से पसीना आना, पाचन ऊर्जा में, श्वसन क्रिया में। क्या आपको स्पष्ट है? तो हमारे शरीर में जो ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न होती है अन्न खाने से, खाना खाने से, हम लोग उसको पूर्ण रूप से यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित नहीं कर सकते, ऐसा हम करके देख भी सकते हैं। अब बात करते हैं द्वितीय नियम के दोष की। इसका मुख्य दोष यह है कि यह कभी भी स्पष्ट नहीं करता है कि क्यों ठंडे माध्यम से गर्म माध्यम में ऊष्मा का प्रवाह संभव नहीं है। बच्चों आप जानते हैं शून्यक नियम ने यह स्पष्ट किया था कि ऊष्मीय ऊर्जा का प्रवाह हमेशा गर्म से ठंडी वस्तुओं की ओर होता है। लेकिन अगर द्वितीय नियम से पूछा जाए कि भाई बताओ कि क्यों ठंडी वस्तुओं से ऊष्मीय ऊर्जा का संचरण गर्म यानी उच्च ताप वाली वस्तुओं में क्यों नहीं हो सकता, तो द्वितीयक नियम इसकी पुष्टि नहीं करता है, इसको स्पष्ट नहीं कर पाता है, ये इसका दोष है। अब बात करते हैं ushmagatiki ke तृतीय नियम की, तीसरे नियम की। पूर्ण क्रिस्टलीय ठोस की एंट्रोपी पूर्ण शून्य यानी कि जीरो केल्विन ताप पर शून्य होती है। बच्चों तीसरा नियम ये कहता है कि अगर आपके पास कोई पूर्ण रूप से बना हुआ क्रिस्टलीय ठोस है तो उसकी जीरो केल्विन ताप पर एंट्रोपी शून्य होती है। अब कुछ लोग यहाँ पे सोच के परेशान हो रहे होंगे कि एंट्रोपी क्या होता है। बच्चों हम इसके बारे में अलग से विस्तार से पढ़ेंगे। फिलहाल आप यहाँ पे एंट्रोपी के लिए केवल ये समझ सकते हैं कि ऊष्मीय ऊर्जा का वह भाग जो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित नहीं हो पाता है वह ऊष्मीय ऊर्जा का भाग कहलाता है एंट्रोपी। क्या यह आपको स्पष्ट है? अब लेते हैं तृतीयक नियम का दोष। सारे क्रिस्टलीय ठोस में ये मान्य नहीं होता है। बच्चों तृतीयक नियम कहता है कि अगर आपके पास पूर्ण रूप से बना हुआ क्रिस्टलीय ठोस है तो जीरो केल्विन पर उस क्रिस्टलीय ठोस में एंट्रोपी का मान शून्य होता है, सही है। लेकिन जब इसको व्यवहारिक रूप से लागू किया जाता है तो यह पाया जाता है कि सारे क्रिस्टलीय ठोस में ushmagatiki का तृतीयक नियम लागू नहीं होता है। जैसे कांच की बात करें, कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें, H2O की बात करें, कुछ नाइट्रोजन के ऑक्साइड हैं जो क्रिस्टलीय अवस्था में इस नियम की पुष्टि नहीं करते हैं, अर्थात वहां पर जीरो केल्विन पे कभी भी ऐसे ठोसों की एंट्रोपी शून्य नहीं पाई जाती है। बच्चों आज हमने जाना ushmagatiki के चार नियमों के बारे में, शून्यक का नियम, प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम, इनके उदाहरण और कुछ उनके दोषों के बारे में। उम्मीद है आपको स्पष्ट हुआ होगा।